तो आज कल बॉलिवूट के कई सारे एक्टर्स आ रहे हैं और जा रहे हैं पर कोई भी हिट मूवी नहीं दे पा रहा है और हिमेश रे समया से ये चीज देखी नहीं गई और उन्होंने ये मूवी बनाया जिसका नाम है बैडएस रवी कुमार हिमेश रे समया को ये लगता है कि बॉलिवूट के डारेक्टर्स ही अच्छे नहीं है इसलिए उनकी मूवी नहीं चल रहे है तो इसलिए अपने इस मूवी को उन्होंने खुट डारेक्ट किया है और एक्टिंग तो आप उनकी जानते ही है पर सायद उन्हें ये नहीं पता था कि सिर्फ एक्टर और डारेक्टर सेम होने से मूवी कांतारा जैसी हिट नहीं हो जाती है इस मूवी के डायलोग सुनकर या पागल हो जाओगे अरो भाई ऐसे डायलोग कौन लिखता है मतलब कुछ भी और इस टीजर में जो हिमेश रिसम्या का confidence है ना मानना पड़ेगा भाई खैर मूवी कैसी भी हो पर हम आपके singing के तो fan है और आप लोग हिमेश रिसम्या को singing में देखना चाहेंगे या acting में अमें comment में लिख की ज़रूर बताईएगा